आदानिय दग जी मनिपूर की स्तिती पर देश के ग्रहमत्री सिर्मान अमिक शाह ने कल दो घंटे तक विस्तार्च और बड़े धैरिय से जरती भर्वी राजलीती के बिना सारे विशय को विस्तार्च समझाया सरकार की और देश की चिंता को प्रगटे और उसमें देश की जनता को जागरुक करने का भी प्रयास था उसमें इस पूरे सदन की तरब से एक विश्वास का संदेश मनिपूर को पहुंचाने का इरादा था उसमें जन सामाने को सिक्षित करने का भी प्रयास था एक नेक इमानदारी से देश की भलाई के लिए और मनि पूर्पूर की समस्या के लिए रास्ते खोजेना एक प्रयास था लेकिन सिवाए राजलिती कुछ करना नहीं है इसलिए इन्हों ने यही खेल किये यही स्थिता किये अधरने अध्यट में हो दाए कल वैसे विस्तार से अमीर भे ने बताया है मनिपूर में अधालत का एक फैसला आया अब अधालतों में क्या हो रहा है वह हम जानते हैं और उसके पक्ष में जो परिस्तित्या बनी हिंसा का दोर शुरू हो गए और उसमें बहुत परिवारों को मुश्किल हुई अनेक दोने अपने स्वजन भी खोई महिलाओं के साथ गंबीर अपराद हुआ और यह अपराद अक्षम में है और दोश्यों को कड़ी से कड़ी सजा दिलवाने के लिए केंद्र सरकार राज्य सरकार मिल करके भरपूर प्रयास कर रही है और मैं देश के सभी नागरिकों को आस्वस्त करना चाहता हूँ कि जिस प्रकार चे प्रयास चल रहे हैं निकट भविश में सांती का सुरत जरूर उगेगा बनिपूर फिर एक बार नए आत्मी स्वास के साथ आगे पड़ेगा मैं बनिपूर के लोगों से भी आगरपूर को कहना चाहता हूँ वहां की माताओं बेहनों बेटियों से कहना चाहता हूँ देश आपके साथ है हम सब मिलकर के कोई या हो या न हो हम सब मिलकर के इस चनोती का समाधा निका लेंगे वहां फिर से सांती की स्थापना होगी मैं मनिपूर के लोगों को विश्वात दिलाता हूँ कि मनिपूर फिर विकास की रहा पर तेज ग्रती से आगे बढ़े उसमें कोई प्रयांसों में कोर कसर नहीं रहेंगे अंचित की जाए बढ़े खिञे प्रयांसों में यसमेदेंगे झाल झाल